बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज के वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 2nd semester में है, तो देखो BA 2nd semester का न्यू मॉडल पेपर 2022, जी हाँ न्यू मॉडल पेपर 2022 की बात करने वाला हूँ। जो आपके पेपर हो रहे हैं अभी, जितने यूनिवर्सिटी पेपर करा रही है, उन सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि जो क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ 17 से 18 क्वेश्चन, उन क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस ला सकते हैं। मतलब कि आप 2022 के टॉपर बनने वाले हैं। आप इस क्वेश्चन के अलावा एक भी क्वेश्चन मत पढ़ना, मैं आपसे बोल रहा हूँ। जो क्वेश्चन बता रहा हूँ वही पढ़ लो, वही याद कर लो। और तुम कहोगे सर इन क्वेश्चनों के आंसर आपको कहाँ मिलेंगे? आंसर को डाउनलोड करने के लिए आपको हमारे paper hacker dot in एक वेबसाइट है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, paper hacker dot in, Google पर सर्च कर लेना, तुरंत खुलेगा। उसके बाद में आप जैसे ही BA 2nd semester पर टच करोगे तो वहाँ सारे नोट्स मिलेंगे, वहाँ सारे MCQ क्वेश्चन मिल जाएँगे, सब कुछ आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है। वहीं सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जो देखना चाहते हैं उनकी प्लेलिस्ट आपको वहाँ मिल जाएगी, जाकर टच करिए। यहाँ बात करने वाले हैं, ध्यान से देख लीजिए, ये जो हमारा क्वेश्चन है वो है Defence and strategic Studies का पेपर है, जिसे हम मिलिट्री साइंस बोलते हैं। इसको दूसरी भाषा में मिलिट्री साइंस बोला जाता है। ये पेपर में क्या-क्या क्वेश्चन फंस रहे हैं, 2022 के पेपर में क्या-क्या आएगा। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया Paper Hacker को, तो अभी कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिए। पहले क्वेश्चन पर अपने बुक नोट्स गैस पेपर या मार्केट से लेके आए तो उस पर टिक लगा लीजिए, या फिर आप हमारे नोट्सों को डाउनलोड कर लीजिए जो बिल्कुल शॉर्ट में है। आपको फेल करने वाला कोई आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर पैदा नहीं है, सच बता रहा हूँ, आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर कोई पैदा नहीं है। यहाँ देख लो, यहाँ बोला क्या है, वैदिक काल में सैन्य अवस्थाओं का वर्णन करना है। मतलब कि पहले जो वैदिक काल थी उसमें सैन्य अवस्था मतलब सेनाओं की व्यवस्था कैसी थी ये बताओ, ठीक है। और साथ ही साथ और यहां बोला गया वैदिक काल में उस सेना का मतलब कि सैन्य अवस्था का, सेना का गठन कैसे किया गया था। साथ ही साथ जो युद्ध कलाएँ थे, जो युद्ध कला मतलब किस तरीके से युद्ध कला युद्ध कराए जाते थे कि किसमें, वैदिक काल में। इस तरीके से पॉइंट्स बनेगा, ठीक है। मैं आपको हिंदी में सिंपल तरीके से समझा रहा हूं जो बिल्कुल साधारण भाषा में समझा जाता है, ठीक है। तो ये आपको देखना है। दूसरा ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, जिसको मैं मोस्ट की बात करूं और एग्जाम से 2 दिन पहले मैं आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन दूँगा जो आपके पेपर में छप रहा होगा। तो याद रखो ये है कौटिल्य। कौटिल्य एक प्रतिभाशाली सैन्य विशेषज्ञ था। ये देखो एक कौटिल्य की बात की जा रही है, यहाँ कौटिल्य नाम का एक व्यक्ति था, वो क्या था, प्रतिभाशाली सैन्य विशेषज्ञ था। मतलब कि उसको सेना के क्षेत्र में मतलब कैसे युद्ध करें, कैसा क्या करना चाहिए, बहुत ज्ञान था उसको, एक विशेषज्ञ था, ठीक है, प्रतिभाशाली बोला जा रहा है, सैन्य विशेषज्ञ था, ठीक है। इस कथन का व्याख्या करिए किस तरीके से वो था, क्योंकि वो बहुत कुछ जानता था, ये चीज आपको यहाँ एक्सप्लेन करना होगा। साथ ही साथ यहाँ बोला है कौटिल्य द्वारा वर्णित अंतरराष्ट्रीय या अंतरराष्ट्रीय को हम अंतर्राज्यीय राज्य कह सकते हैं, अंतर्राज्य संबंधों के सा, जो साधन होते हैं उनकी विवेचना करने के लिए। लेकिन सबसे ज्यादा जो ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता इतना, ये वाला, इसको आप छोड़ दीजिएगा, लेकिन ऊपर वाला जरूर है, कौटिल्य द्वारा प्रतिभा, कौटिल्य एक प्रतिभाशाली सैन्य विशेषज्ञ था, इसके ऊपर पुष्टि करिए, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको रट के जाएंगे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, एक तीसरा क्वेश्चन पूछा गया कि गुप्तकालीन सैन्य संगठन, मतलब कि जो गुप्तकालीन सैन्य संगठन, मतलब कि सैन्य संगठन जो किया गया था, सेना का जो संगठन किया गया था गुप्त काल में, उसके बारे में एक्सप्लेन बता रही है। साथ ही साथ युद्ध कला कि गुप्त काल में किस तरीके से युद्ध कराए जाते थे, वही आपको बना बना के लिखना है, डरना नहीं है आपको कुछ, एक बार पढ़ लो, बना बना के लिख दो, कोई भी क्वेश्चन छोड़ के मत आना, ठीक है। और शास्त्र इसको छोड़ दीजिए। और यहां देखिए कह रहा है राजपूत, कैसे राजपूत कालीन सैन्य व्यवस्था, मतलब कि जो राजपूत कालीन थे, राजपूत के एक सैन्य व्यवस्था थी, सेनाओं की एक टुकड़ी होती है राजपूत, उसकी व्यवस्था कैसी है, उनका पतन होने का कारण, पतन होने का मतलब है राजपूती सैन्य व्यवस्था का खत्म होने का कारण क्या था, ठीक है। खत्म, पतन का मतलब होता है, पतन का मतलब होता है हारना या फिर खत्म होना, ठीक है, होने का कारण क्या था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखो, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तराई का प्रथम संग्राम, संग्राम का मतलब होता है युद्ध, प्रथम युद्ध, तराई का प्रथम युद्ध कब हुआ था और द्वितीय युद्ध कब हुआ था। देखो पहला युद्ध होता उन्नीस सौ इक्यानवे, सॉरी ग्यारह सौ इक्यानवे में, दूसरा होता ग्यारह सौ बानवे में, लगातार युद्ध होते तराई के, प्रथम और द्वितीय दोनों युद्धों के बारे में पढ़ लेना, ठीक है। चलो उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। यह बोला गया है मनसबदारी प्रथा, देखो मनसबदारी प्रथा तोपखानों का कारण, देखो मनसबदारी प्रथा क्या थी, मनसबदारी प्रथा किसे कहते हैं, ये आप क्वेश्चन याद करेंगे। तोपखाने के कारण क्या थे, तोपखाने के बारे में। पानीपत का तीनों युद्ध आपको पढ़ने पड़ेंगे। पानीपत का प्रथम संग्राम, पहला युद्ध हुआ था 1526 में हुआ था, दूसरा युद्ध और तीसरा युद्ध तीनों 1556 में दूसरा हुआ था, तीसरा 1761 में हुआ था। इन तीनों युद्धों के बारे में आपको बताना है, चरित्र वर्णन करना है, कौन किसमें किसने हारा, कौन जीता, वो चीज आपको सब कुछ यहाँ याद करनी है। खानवा का युद्ध जो बात की जाए, खानवा का जो युद्ध हुआ था, खानवा संग्राम, ठीक है, 1527 में हुआ था, एक साल बाद ही बाबर के बीच में हुआ था प्रथम पानीपत युद्ध, ये भी बाबर के बीच में होता, बाबर इब्राहिम के बीच में खानवा का युद्ध, ये आपको देखेंगे। और साथ ही साथ यहाँ जो क्वेश्चन एक देख दिया गया है, ये वाला क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसे कहते हैं शिवाजी के काम में मराठा सेना के चरित्र पर भी आपको बताना है। तो शिवाजी के काम को इसको छोड़ दीजिए, ये छोड़ो हटाओ इस क्वेश्चन को। देखो जो फालतू के क्वेश्चन है वो हटा रहा हूं। यह बोला गया है सिख सैन्य पद्धति युद्ध कला। अब देखो एक सिख मतलब कि जो सरदार वाली एक आ, क्या थी, सैन्य टुकड़ी थी, सैन्य पद्धति थी, उसका युद्ध कला वो किस तरीके से युद्ध करती थी, उसका संगठन कब हुआ था, किसने किया, कैसे किया गया था, और उनके सुधारों के बारे में देख लेना। ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में तो आप जानते हो, जब अंग्रेज थे तो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, कंपनी के अधीन भारतीय सेना का संगठन कैसे था, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर क्या करते थे, भारतीय सेना काम करती थी, ठीक है, टुकड़ी काम करती थी, तो वो चीज है। तो जब तक हमारा भारत जब आजाद हुआ तब हमारी सेनाएं अलग से तैयार कर दी गई, वो चीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसकी असफलता के कारण ये 100% पेपर में छप रहा है, इस क्वेश्चन को रट के जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्रिटिश, ब्रिटिश जो कानून है उनके अंतर्गत जो एजेंसी होती है उनके सेना और उनके सुधारों के बारे में आपको देख लेना है। एक इनकी एजेंसी ही बोला जाता है या फिर जिसे हम प्रेसिडेंसी बोल सकते हैं, ठीक है, जो सेनाएं होती हैं और उनके सैन्य सुधार क्या थे, वो चीज़ आप यहाँ देखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम पाक। अब देखो जब हमारा भारत स्वतंत्र हो गया था उसके बाद भारत और पाकिस्तान के बीच एक संघर्ष हुआ, एक संग्रह हुआ, मतलब जिसे कहते हैं एक युद्ध हुआ, ठीक है, जो हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस से अड़तालीस में, ठीक है, यह बोला गया है। पर एक संक्षिप्त टिप्पणी बताना है, भारत देखो स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम जो भारत और पाकिस्तान का जो युद्ध हुआ था उस युद्ध के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और चीन के बीच एक युद्ध हुआ था जो हुआ था उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन के बीच युद्ध हुआ था, उस युद्ध के बारे में थोड़ा सा आपको बना बना के लिख देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत पाक। अब भारत और पाक के द्वितीय जब युद्ध हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में दूसरा युद्ध हुआ था भारत पाक, और उसके बाद में हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में। उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ इकहत्तर के संक्षिप्त वर्णन कर देना। भारत पाकिस्तान के बीच जितने युद्ध हुए वो सब आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है दस राज युद्ध, इसको छोड़ दीजिए, गौरव पांडे युद्ध से आप क्या समझते हैं, इस ये क्वेश्चन को आपको देख के जाना है। जो गौरव पांडे युद्ध है इसके से प्राप्त शिक्षा, कौन सी शिक्षा आपको मिलती है वो आपको बताना है। जो कौरव पांडव थे, पांडव जिसे बोलते हैं, कौरव पांडव युद्ध था, उनसे बस आपको शिक्षा जो मिलती है उसके बारे में। सिकंदर द्वारा जो झेलम नदी थी को पार करना झेलम के संग्राम के महत्वपूर्ण घटना थी, इस कथन की व्याख्या करिए। मतलब जो सिकंदर था वो झेलम नदी पार की थी उसने, तो झेलम संग्राम, एक झेलम संग्राम का मतलब है झेलम का युद्ध हुआ था, उस घटना के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, पढ़ना है अच्छे तरीके से। और कौटिल्य के बारे में पहले बता चुका हूँ, कौटिल्य राजमंडल सिद्धांत के बारे में इसको छोड़ दीजिएगा, ऊपर पढ़ के जाइए, वह बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सब शॉर्ट और लॉन्ग, आपको घबराने की जरूरत नहीं है कौन सा शॉर्ट है कौन सा लॉन्ग है, आपको अच्छे तरीके से पढ़ के जाना है, ठीक है। और यहाँ बोला गया है आघात, ठीक है, समरतंत्र से आप क्या समझते हैं, आघात समरतंत्र के बारे में आप देख लेना है, आघात समरतंत्र क्या होता है ये पढ़ के जाना, शॉर्ट में देखने को मिलेगा। छापामारी युद्ध ये शॉर्ट में देखने को मिलेगा। सिक्कों के पतन होने का कारण ये शॉर्ट में देखने को मिलेगा, ठीक है। तोपखाना पर टिप्पणी, ठीक है, तोपखाने पर टिप्पणी इसको छोड़ दीजिएगा। और लॉर्ड जो कह सकते हैं किचनर थे उनके सैन्य सुधारों के बारे में ये भी छोड़ देना है। कश्मीर समस्या के बारे में पढ़ के जाना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। कश्मीर समस्या का निरूपण के कारण क्या था, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको पढ़ के जाएंगे। और लास्ट में एक क्वेश्चन रहेगा जिसे कहते हैं धर्म युद्ध, धर्म युद्ध और कुट युद्ध, इन दोनों के बारे में ऑपरेशन विजय क्या होता है, ऑपरेशन विजय ये शॉर्ट में देखने को मिलेगा, ये सारे क्वेश्चन शॉर्ट में देखने को मिलेंगे, ऊपर वाले जो तो थे वो लॉन्ग में देखने को मिलेंगे। तो आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइए। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, इसका नोट्स डाउनलोड करने के लिए paper hacker dot in website पर जाएंगे और वहां से डाउनलोड कर लेंगे। बाकी मिलता है नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।